तो एक्चुअली भैया आप पीछे देखो, ठीक है, कैसा लग रहा है मुझे ये बताओ। कमेंट आना चाहिए भाई, क्योंकि हमने बहुत मेहनत किया इसके ऊपर, तो कमेंट हमें तो चाहिए ही चाहिए। अगर आप कमेंट नहीं कर सकते तो फिर हम आगे नहीं बढ़ सकते भाइयों। तो चलो फटाफट से शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। ओके फायर, ठीक। तो हमारे कैमरामैन एक्चुअली कह रहे हैं कि फायर कमेंट करने, तो फायर कमेंट करना, ठीक है, उनका रिक्वेस्ट है, पूरा कर देना। अगर नहीं किए तो फिर देख लेना, अगले बार वीडियो में नहीं लाऊंगा। ठीक है, ठीक है सर, हो जाएगा, टेंशन ना को लेने का। ओके, तो काफ़ी मूवमेंट वगैरह हो रहा है, तो क्या है कि हमने नया कैमरामैन हायर किया है, कुछ दिन में आप उनके चेहरे को देखेंगे। तो चलो फटाफट से अब आते हैं अपना जो ओरिजिनल कंटेंट है जिसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं, उस चीज़ के ऊपर। तो आज हम लोग क्या सीखने वाले हैं, तो भैया जैसा कि आपका रिक्वेस्ट था काफ़ी भर भर के पिछले वीडियो पे जो हमने डाला कि ये ये चीज़ें हम लोग देखे थे GSAP के साथ, GSAP का आई थिंक हमने लाइव किया था, उसके भी पहले हमने ये चीज़ देखा था कि कैसे जो है 3D websites वगैरह, Canvas वगैरह चीज़ें हमने देखी थी। तो आज आपके रिक्वेस्ट पे जो हमने पोर्टफोलियो वेबसाइट देखा था वो हम लोग नहीं क्रिएट कर रहे हैं, हम लोग जो है 3D वाले भी जो वेबसाइट थी, जो कि कैमरे की वेबसाइट थी, वो आज क्रिएट करने जा रहे हैं। तो मैं आपको सिर्फ सिंपल सा एक आउटलुक दे देता हूँ ताकि आप समझ पाओ। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि हम लोग जैसे जैसे वेबसाइट को स्क्रॉल कर रहे हैं, सबसे पहले तो ये जो ऑटोमेटिक एनिमेशन आपको होता हुआ दिख रहा है ये क्या है, तो ये देखेंगे अभी क्या है। तो इतना समझ लो कि ये आने के बाद जो आप नीचे स्क्रॉल कर रहे हो उसमें आपको जो ये चीज़ें दिख रही हैं, स्क्रॉल पे जो वीडियोस टाइप की चीज़ें दिख रही हैं, 3D में जो चीज़ें दिख रही हैं, एक्चुअल में ये सारी जो चीज़ें वो इमेज है। हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे इमेज को रेंडर कर रहे हैं और उसके साथ साथ कैसे जो है इसको एक फ्रेम में डाल के चीज़ों को स्क्रॉल पे एनिमेट कर रहे हैं, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। और पूरा वेबसाइट अभी मैं नहीं दिखा रहा हूँ, जब हम लोग क्रिएट करेंगे तो उसको दिखाएंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा ये रिक्वेस्ट है आपसे कि आप लोग से वीडियो देखते हो और भाग जाते हो, तो ऐसा ना करने का, ठीक है। वीडियो आप देख रहे हो तो प्रॉपर आप सब्सक्राइब करो, उसके साथ साथ चैनल पे मतलब अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना, बाकी अनसब्सक्राइब करके मत भाग जाना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करो, और साथ ही साथ जैसा कि हमारे भैया ने कहा कि फायर कमेंट करो, तो बिल्कुल कर देना फायर कमेंट। और उसके साथ साथ अगर आप इसको बनाने के लिए, मैं पहले एक बात और क्लियर कर देता हूँ, इसको बनाने के लिए जो आपके पास थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, क्या चीज़ का, पूछो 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 अभी के अभी पूछो क्या चीज़ का नॉलेज होना चाहिए। चलो पूछ लिया होगा, अपने आप से ही पूछ लो, कोई दिक्कत नहीं। तो एक्चुअली आपको आना चाहिए HTML, CSS और थोड़ा बहुत JavaScript। अगर नहीं आता तो थोड़ा बहुत मुश्किल हो सकता है, बट ठीक है, कर लेंगे कवर अप, कोई दिक्कत नहीं है। हम आपको इस तरीके से समझाएंगे, पूरा बेसिक के साथ समझाएंगे ताकि सब कुछ जो है क्लियर होते चला जाए। और अगर आपको लगता है कि हम आपको सिखा सकते हैं और भी बेहतर, तो हमारा पेड कोर्स है, अगर आप चाहते हो तो इनरोल कर सकते हो। उसमें हम लोग बहुत ही बेसिक चीज़ें सीखते हैं, उसके साथ साथ धीरे धीरे एडवांस लेवल तक जाते हैं और आपको ये सिखाया जाता है कि कैसे एक वेबसाइट को सोचा जाता है, कैसे उसको क्रिएट किया जाता है। ये सारी चीज़ें हम लोग कवर अप करते हैं, पूरा फुल स्टैक web development हम लोग सिखाते हैं। तो जैसा आपको चाहिए, नीड है, उस हिसाब से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके फॉर्म फिलअप करो। अब हम बढ़ते हैं आगे और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो अब सीधा मिलते हैं उधर हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पर। तब तक के लिए कैमरा को थोड़ा मुड़ा दीजिए कैमरामैन भाई साहब। आ, ऐसे करना पड़ेगा क्या? चलो कर। दोस्तों सबसे पहले तो हम वो वेबसाइट विजिट करेंगे जो वेबसाइट का हम बात कर रहे थे, आपने देखा अभी, बट फिर भी हम एक बार विजिट करेंगे। तो वो जो है awwwards डॉट कॉम पे फीचर्ड हुआ था वेबसाइट, उसको पहले हम चेक करेंगे। कहाँ गया हमारा awwwards website? तो ये रहा, विनर सेक्शन में चलते हैं और थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो मिल जाएगा। भाग गया क्या, किधर गया? ये रहा, ठीक है। फोटोग्राफी का वेबसाइट यहाँ पे है और इसको करेंगे विजिट साइट। तो ये जो लोडर आपको दिख रहा है, ये लोडर हम लोग बाद में क्रिएट करेंगे। देन इसके बाद ये वाला जो पार्ट है, आज हम लोग इस वीडियो में ये मेन हम लोग का जो कवर सबसे टॉप जो पार्ट आपको दिख रहा है वो हम लोग कवर अप करेंगे और उसके साथ साथ जो है ये नैब बार वगैरह जो दिख रहा है वो हम लोग कवर अप करेंगे, ठीक है। स्क्रॉलिंग पे ये चीज़ दिख रहा है, चलो हम लोग इतना क्रिएट कर लेते हैं आज। और बाकी ऊपर और भी कुछ दिख रहा है तो इसको भी हम लोग बना ही लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो एक फोल्डर क्रिएट करते हैं अपने डेस्कटॉप पे। आ जाओ, इसके अंदर हम एक फोल्डर क्रिएट कर रहे हैं जिसका नाम रखेंगे फोटोग्राफी, ऐसा कुछ रखते हैं, फोटो। चलो, और राइट क्लिक करते हैं इसको और ओपन विद कोड, ठीक है। तो जैसे ही आप ओपन विद कोड करोगे, सबसे पहले थोड़ा सा इसको करना पड़ेगा जूम, और जूम करने के बाद हम यहाँ पे तीन फाइल बनाएंगे, index dot H T M L और उसके बाद हम style dot C S S और लास्ट वन जो स्क्रिप्ट डॉट जे एस, ठीक है। ये तीन फाइल हमने क्रिएट किया। और सबसे पहला हमारा काम क्या होना चाहिए, तीन फाइल बनाने के बाद आपका सबसे पहले सबका बॉयलर प्लेट हम लिखते हैं, तो बॉयलर प्लेट कुछ इस तरीके से लिखेंगे और थोड़ा जूम कर देते ताकि आपको सब कुछ क्लियर विजिबल हो। और पहली फुर्सत में हम कौन सा काम करते हैं आपको पता होगा, अगर आप हमारी वीडियोस को रेगुलर व्यू करते हैं तो पहली फुर्सत में हम इसमें सब कुछ जो एक्सटर्नल फाइल हम लोग बनाते हैं उसको लिंक करते हैं ताकि हम आगे जाके ना भूलें। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्क्रिप्ट डॉट जे एस भी लिंक करेंगे। तो स्क्रिप्ट डॉट जे एस हमने लिंक किया। यहाँ पे बॉडी के जस्ट क्लोजिंग के ऊपर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे स्क्रिप्ट डॉट जे एस को लिंक, और यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हेड के अंदर स्टाइल डॉट CSS को लिंक। देखो मैं बहुत ही बेसिक से सिखा रहा हूँ ताकि कोई भी अगर इस प्रोजेक्ट को क्रिएट कर रहा है तो उसको सब कुछ क्लियर समझ में आए। फिर भी अगर लगता है कि नहीं ये पार्ट मुझे समझ में नहीं आ रहा, चाहे कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप डायरेक्टली जो है कमेंट कर सकते हो या फिर हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करके डीएम भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इसका नाम चेंज करके यहाँ करता हूँ gravity coding.
ठीक है, इतना क्लियर है। अब इसके आगे बढ़ेंगे, बट मैं सोच रहा हूँ इसका थीम थोड़ा बहुत चेंज करना ताकि आपको जो है क्लियर सब कुछ विजिबल हो, तो मैं थोड़ा डार्क थीम प्रेफर करूँगा, ठीक है, ये रखते हैं। यहाँ पे हम एक चीज़ क्रिएट करेंगे हैशटैग मेन, जिसके अंदर हम सब कुछ काम करेंगे, मतलब कि हैशटैग मेन के अंदर हम सब चीज़ें क्रिएट करेंगे और थोड़ा सा इसको डिवाइड एंड रूल वाला काम करेंगे। इसको हमने किया डिवाइड और यहाँ से आधा आधा कर लो, ठीक है। यहाँ पे हम CSS का बॉयलर प्लेट लिखेंगे। CSS का बॉयलर प्लेट कैसे लिखते हैं, star margin zero and padding zero और उसके बाद बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, boiler plate of CSS। लेकिन इसके आगे भी हम कुछ लिखते हैं, HTML बॉडी और विड्थ हंड्रेड परसेंट और हाइट जो है वो भी हम देते हैं कितना, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है ये हमारा किस में आता है, बॉयलर प्लेट में आता है। अभी भी मुझे थीम में जो है थोड़ा बहुत चेंजेस करने की आवश्यकता है, ठीक है। ओ माय गॉड, इधर चला गया ये, ठीक है। तो अभी जो है हमने क्या किया यहाँ पे स्टार जीरो, मतलब कि स्टार का कहने का मतलब ये है कि आप जो है सारे टैग को एक बार में सेलेक्ट कर रहे हो। और ऐसा हम लोग क्यों करते हैं, सबसे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जब भी आ, मैं एक्चुअली ये पार्ट इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि बहुत लोगों का कमेंट था कि भैया जो आप बॉयलर प्लेट लिखते हो CSS का उसको थोड़ा बहुत समझा दो, तो इसलिए मैं इसको क्लियर कर रहा हूँ इस वीडियो में कि ये जो स्टार आप लिखते हो इसका मतलब होता है यूनिवर्सल सेलेक्टर। इससे क्या करते हो आप, कोई भी जो HTML की जो टैग है, जैसे आप एच वन हो गया, पी टैग हो गया, बटन टैग हो गया, जितने भी टैग हैं HTML में, ठीक है, उसको आप एक बार में सेलेक्ट करते हो किससे, स्टार के मदद से। जैसे आप स्टार लिखते हो ये क्या हो गया आपका यूनिवर्सल सेलेक्टर। तो सब में बाय डिफॉल्ट कुछ ना कुछ मार्जिन और पैडिंग आती है, ठीक है। हर एक HTML के टैग में कुछ ना कुछ मार्जिन होता है, कुछ ना कुछ पैडिंग होता है। तो इसके मदद से हम क्या कर रहे हैं, उसको जीरो कर रहे हैं कि कोई भी मार्जिन नहीं होना चाहिए उसमें, ना ही कोई पैडिंग होना चाहिए, ठीक है। बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स इसलिए हमने दिया क्योंकि कोई भी आप एलिमेंट लिखोगे मतलब बनाओगे तो वो क्या होता है कि बाहर जाने लगता है, हंड्रेड परसेंट विड्थ से बाहर भी जाने लगता है। तो उस चीज़ के लिए हम चाहते हैं कि फ्रेम में ही सब कुछ रहे, उस वजह से हम क्या यूज़ करते हैं, बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स, ठीक है। और उसके बाद HTML बॉडी को हम विड्थ हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं और हाइट हंड्रेड परसेंट इसलिए दे रहे हैं ताकि आप कोई भी कंटेंट बनाओगे किसके अंदर बनाओगे, HTML और बॉडी के अंदर ही। ये पूरा आपका क्या हो गया, ये HTML हो गया और इसके अंदर ये क्या है, ये ये वाला पार्ट बॉडी है। तो हम क्या कर रहे हैं, बॉडी के अंदर सब कुछ क्रिएट कर रहे हैं, तो इसलिए जो है इसको हंड्रेड हंड्रेड परसेंट हमने हाइट और विड्थ दिया। अब इसके अंदर जो भी आप पार्ट क्रिएट करोगे फिर वहाँ से आपका अपना जैसा क्रिएट करना है वैसा आप बनाओगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या क्रिएट कर रहे हैं, मेन, क्योंकि हमने एक मेन यहाँ पे आईडी बनाया है, ठीक है, आईडी बनाया तो इसको हम कुछ हाइट और विड्थ देंगे, तो हाइट और विड्थ देते हैं, हंड्रेड परसेंट विड्थ देते हैं और हाइट जो है वो हम देते हैं कितना, टेन वी एच, ठीक है। अभी के लिए मैं टेन वी एच दे रहा हूँ। बैकग्राउंड कलर ऐड करते हैं हैश टैग थ्री थ्री थ्री, थोड़ा ब्लैक टाइप का। अब इसको करते हैं गो लाइव। सबसे पहले हम ये चेक करेंगे क्या हमारा आउटपुट आ रहा है, आ रहा है, ठीक है। आप देखो टेन वी एच का जो है यहाँ पे हाइट ले रहा है, वी एच मतलब होता है व्यू पोर्ट हाइट, क्लियर है।
अब आ जाओ, इसको हंड्रेड परसेंट कर दो, तो ये पूरा हंड्रेड परसेंट ले रहा है टॉप टू बॉटम जितना भी है। बट यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करेंगे, मिनिमम हाइट हम ऐड करेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें सिर्फ एक सेक्शन नहीं बनाना है और उसके नीचे बहुत सारे हमारे उसके अंदर कंटेंट आने वाले, तो हमें कोई आइडिया नहीं कि कितना हाइट जाएगा। क्या आपको आइडिया है? क्या आप इस वेबसाइट को देख के बता सकते हो कि इसके पास कितना हाइट होगा? कोई आइडिया नहीं है यार। यहाँ पे आप स्क्रॉल बार देख के भी नहीं बता सकते कि कितना हाइट है इसके पास। तो इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, एक मेन डिव हमने क्रिएट किया जिसके पास हम क्या कर रहे हैं, मिनिमम हाइट, इतना तो आपको पता है कि मिनिमम हाइट कितना सौ है, टॉप टू बॉटम आपको जो दिख रहा है सौ परसेंट आपका मिनिमम हाइट है। तो हम वही काम कर रहे हैं यहाँ पे कि मिनिमम हाइट हमने सेट कर दिया हंड्रेड वी एच। अब इसके आगे जो भी हम पार्ट क्रिएट कर रहे हैं यहाँ पे हम इसके ऊपर देखते हैं, ठीक है। पार्ट वन हमने क्रिएट किया और पार्ट वन में हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, सबसे पहले हमारा एक नैब बार आएगा और ये देखो नैब बार फिक्स है, ठीक है, टॉप में फिक्स है नैब बार, तो हम इसको कर देते हैं फिक्स। तो फिक्स करने के लिए हम इसके बाहर ही बना दे रहे हैं पार्ट वन के बाहर नैव को। और नैव में हम क्या करेंगे, सबसे पहले दो सेक्शन डिवाइड है, तो आप चाहो तो ऊपर वाला भी बना सकते हो या फिर नीचे वाला भी बना सकते हो, दोनों बनाना है चलो दोनों बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं यहाँ पे नैव क्रिएट कर रहा हूँ। नैव में हमें दो पार्ट क्रिएट करना है, तो सबसे पहले तो यहाँ पे जो नैव बनाए हैं उसको विड्थ और हाइट दे दो। नैव को हमने दिया विड्थ कितना हंड्रेड परसेंट और हाइट जो है वो हम करते हैं ट्वेंटी वी एच, ठीक है, twenty V H. Background colour अभी के लिए दे दो, hash tag three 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 already है, इसको थोड़ा वाइट करके देखो, आ जाओ यहाँ पे, ये देखो, ठीक है, इतना सफिशियंट है। इसमें भी हम दो पार्ट क्रिएट करेंगे जस्ट लाइक दिस। तो अब जो है यहाँ पे आ जाओ, नैव के अंदर मैं टॉप नैव एक नाम देता हूँ और उसके साथ साथ एक बॉटम नैव, तो बी टी एम नैव कर देता हूँ, ठीक है। टॉप हो गया और बॉटम हो गया। अब इसको भी कुछ हाइट और विड्थ दे दो, तो डॉट टॉप नैव को विड्थ देते हैं हंड्रेड परसेंट, ठीक है, पेरेंट का। अब आप जो भी दोगे वो किसके लेगा, पेरेंट का। अगर आप परसेंटेज में डील कर रहे हो तो कि, किसका ले रहा है, अपने पेरेंट का। पेरेंट के पास कितना हंड्रेड परसेंट ही है, ठीक है। नैव का भी पेरेंट कौन है, मेन है, मेन के पास भी कितना हंड्रेड परसेंट ही है, मतलब कि ये हंड्रेड परसेंट ही लेगा। हाइट करो टेन वी एच, ठीक है, और बैकग्राउंड कलर अभी के लिए सैलमोन भाई का कलर दे दो, चलो कोई और कलर ही आ गया, कोई दिक्कत नहीं, बस हमें समझने से मतलब है। तो ये टॉप वाला पार्ट और बॉटम वाला पार्ट बच गया हमारे पास, तो इसको जस्ट कॉपी कर सकते हो या फिर यहाँ पे भी ऐड कर सकते हो, डॉट बी टी एम नैव, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सेम कलर में था तो सेम कलर में आ गया। कहने का मतलब है कि ये दोनों हमारे पास अवेलेबल है। आप चाहो तो इसको अलग भी कर सकते हो, बट ठीक है हम साथ में ही रख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें दोनों को सेम प्रॉपर्टी देना था, इस वजह से हमने साथ में ही रखा। अभी भी कलर आ रहा है, इसको कलर को अब हटा दो, ठीक है। अब विजिबल ही नहीं है तो देना पड़ेगा, चलो कोई नहीं हटा देंगे। अब बट मैं चाहता हूँ इसको अलग अलग ही कर लूँ, क्योंकि कलर वगैरह सब कुछ अलग करना है तो अलग ही रखना पड़ेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कॉपी कर लो इसको पूरा और यहाँ पे पेस्ट कर दो, ठीक है। कलर चाहिए तो कलर दे दो, बैकग्राउंड कलर हैश टैग थ्री थ्री थ्री, तो ये जो इससे मैच खा गया, जैसे यहाँ पे मैच कर रहा था वैसे ही। अब हमें जो है इस टॉप वाले पार्ट को जो है क्रिएट करना है, तो सबसे पहले तो ये देखेंगे क्या है, ये आई थिंक एस वी जी होगा, यस एस वी जी है। तो क्या हम इसको डायरेक्ट कॉपी कर सकते हैं इस एस वी जी को? बिल्कुल कर सकते हैं। राइट क्लिक करो, कोड बहुत छोटा दिख रहा होगा, इनफैक्ट मुझे भी छोटा दिख रहा है, मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ। अब आ जाओ यहाँ पे, तो ये पूरा पार्ट जो था हमने कहाँ गया, वे आउट, क्या फिर से हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा? एक्चुअली ये रिस्पॉन्सिव पार्ट से हट गया, ठीक है, अभी आ गया। तो ये वाला पार्ट है, हम इसको करेंगे सेलेक्ट, ठीक है। यहाँ पे आ रहा है एस राइट क्लिक करो, यहाँ पे कॉपी में जाओ, कॉपी एलिमेंट पूरा कर लो, तो ये जो है टोटली कॉपी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ और इस टॉप पार्ट में यहाँ पे क्या करो, पेस्ट कर दो, ठीक है। ये हमने कर दिया पेस्ट और काफ़ी लंबा आएगा एस रहने दो एज इट इज़ जैसा। इसके नेक्स्ट लाइन में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास बहुत सारा लिंक है, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लिंक है, ठीक है। तो ए इंटू सेवन कर दो। ये मैं शॉर्टकट भी आपको बताते चल रहा हूँ कैसे जो है एक साथ आप चीज़ों को क्रिएट कर पा रहे हो। तो यहाँ पे हमने ए इंटू सेवन कर दिया तो हमारे पास सात ए लिंक क्रिएट हो गया, ठीक है। चलो ये चीज़ हो गया, इतना समझ में आया कैसे क्रिएट हुआ। अभी कुछ नहीं दिख रहा होगा, ये काफ़ी बड़ा दिख रहा है, छोटा हो जाएगा, टेंशन ना को लेने का, बहुत छोटा हो जाएगा। आ जाओ यहाँ पे सब में जो है मैं एक काम करता हूँ, इसको एक बार में ही सेलेक्ट कर लेता हूँ, control D control D control D control D, जितना बार है आप एक बार में सेलेक्ट करके यहाँ पे जो है हैशटैग दे दो, क्योंकि अभी कोई लिंक हम डाल नहीं रहे। आ जाओ यहाँ पे क्या लिखा, व्हाट्स नेक्स्ट, ठीक है, व्हाट्स न्यू लिखा एक्चुअली। मैं एक काम करता हूँ, इसको सेकेंड स्क्रीन पे करके चीज़ों को जल्दी जल्दी कर लेता हूँ, लिख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है इंस्टेंट कैमरा, कैमरास, ठीक है। उसके बाद आ जाओ नेक्स्ट में लिखा है इंस्टेंट फिल्म, नेक्स्ट है हमारे पास प्रिंटर्स, नेक्स्ट उसके बाद आता है एसेसरीज, उसके बाद हमारे पास है म्यूज़िक्स। म्यूज़िक भैया सुनना तो बनता है जब भी आप काम कर रहे हो, आपका जो है जब आप म्यूज़िक सुनते, अच्छा छोड़ो ये सब हटाओ, पहले ये बताओ मुझे कि कौन कौन कोडिंग करते वक्त म्यूज़िक सुनते हैं। अगर आप सुनते हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताओ कि आप म्यूज़िक सुनते हो कब, जब मन करे तब, ठीक है। तो एक्चुअली देखो अब प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है हमें कि इस तरीके से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या है कि ये वाला पार्ट तो लेफ्ट में, ठीक है, ये पूरा पार्ट सेंटर में है जितने भी ए टैग है, और उसके बाद राइट में आइकन है कुछ, ठीक है। बट हम जो क्रिएट किया है यहाँ पे आप देख सकते हो, ये हमने एक तो एसवीजी लगा ही लिया जो लोगो था हमारा। नेक्स्ट अगर देखें तो ये सारे जो ए टैग है अलग अलग है, तो इस सबको हम क्या करेंगे एक डिव के अंदर रखेंगे ताकि वो उससे सेंटर में कर सके। तो ठीक है, एक नाम ही दे देते हैं हम डॉट लिंक्स, ठीक है, या फिर सेंटर लिंक, ऐसा कुछ, सेंटर लिंक। अब इसके अंदर हम इसको पेस्ट कर रहे हैं तो अब क्या होगा कि जब भी हम मूव करेंगे तो वो टोटली जो एक पूरा मूवमेंट होगा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा अच्छे से कर लूँ तो इस तरीके से, ठीक है, फॉर्मेट किया तो वो सब कुछ जो है अलाइन हो जाता है। अब इसको हम क्लोज करते हैं सेंटर लिंक को, और राइट में जो है हमें कुछ आइकन चाहिए, जैसे यहाँ पे आपको आइकन दिख रहा ये वाला पार्ट, इसको हम कैसे लाएंगे तो हमारे पास एक वेबसाइट है जहाँ से हम इसको ला सकते हैं, रिमिक्स आइकन डॉट कॉम। तो यहाँ से हम अपना आइकन उठाते हैं, काफ़ी लाइट वेट प्लगइन है, मतलब बोल सकते हैं सी डी एन यूज़ करके हम यूज़ करते हैं इसका। तो रिमिक्स आइकन पे चलते हैं, अगर खुल गया आज तो काफ़ी डिले हो रहा है। चलो ठीक है, ओपन हो गया। यहाँ पे हम चलते हैं, ये जो गिटहब का दिख रहा है आपको, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। ये देखो यहाँ पे गिटहब का दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करो तो एक नया पेज खुलेगा। नया पेज खुलेगा, थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है, हौले हौले स्क्रॉल करना, देखो जल्दी जल्दी नहीं करना, नहीं तो फायर हो जाएगा। ये आपको सीडीएन दिख रहा है यहाँ पे, ये सीडीएन इधर चला गया, ये रहा, ठीक है। ये सीडीएन दिख रहा है, आपको करना है यहाँ पे कॉपी, ठीक है, ये वाला पार्ट, या तो आप इसको सेलेक्ट करके भी कर सकते हो या फिर डायरेक्ट यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, इसको भी कर सकते हो कॉपी। यहाँ पे लिखा रहा कॉपी, आ जाओ। अब इसको पेस्ट कहाँ करना है, जस्ट आपके स्टाइल फाइल के ऊपर, जहाँ भी आपने स्टाइल फाइल लिंक किया, ये वाला एक्सटर्नल जो भी आपने CSS फाइल बनाई होगी, जस्ट इसके ऊपर आपको करना है पेस्ट, ठीक है। ये पेस्ट कर दिया, अब हटा दो, बोलो टाटा बाय बाय, उसको ख़त्म। अब थोड़ा सा इसको जूम आउट करते हैं और यहाँ पे हम सर्च करते हैं जो भी आइकन चाहिए हमें, एक सर्च ही चाहिए, चलो सर्च में ही हम सर्च करते हैं। तो भैया सर्च में आप हमें सर्च आइकन ही दे दो। थोड़ा सा नीचे आओ, सर्च कुछ इस तरीके का चाहिए, ठीक है, इसको कर लो कॉपी, नीचे आ जाओ। अब ये सेंटर लिंक है, सेंटर लिंक के बाद मैं एक काम करूँगा, यहाँ पे राइट आइकन के नाम से भी एक डिक बनाऊँगा, राइट आइकन, और इसके अंदर जो है ये सारे जितने भी आइकन मैं उठा रहा हूँ यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। सिर्फ क्या किया यहाँ पे जो भी चीज़ें सर्च करनी है, सर्च में ही सर्च किया, एक्चुअली हमें सर्च आइकन चाहिए था तो इस पर क्लिक किया, यहाँ पे जो कॉपी का आइकन दिख रहा है कॉपी किया तो कॉपीड लिखा हुआ आ गया, ठीक है, मतलब कि कॉपी हो गया। यहाँ पे आओ पेस्ट कर दो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है हमारे पास, अभी देखो चीज़ें इधर उधर बिखरी पड़ी है, टेंशन ना लो, सब कुछ सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, एक अकाउंट का दिख रहा है, ठीक है, तो या तो यूज़र बोलते हैं इसको या फिर अकाउंट बोलते हैं, तो यूज़र सर्च करते हैं, आ जाना चाहिए, चलो आ गया, ठीक है। तो यूज़र में मैं ये वाला कॉपी कर लेता हूँ, आ जाओ इसमें, यहाँ पे करो पेस्ट। और एक क्या है, एक है हार्ट, ठीक है, दिल चुरा लिया है एक्चुअली, तो हार्ट चाहिए हमें, कोई दिल दे रहा है तो लेना तो पड़ता है। चलो तो दिल भी हमने लगा लिया। अभी देखो चीज़ें सब कुछ इधर उधर, अब हमें सब कुछ सही करना है, तो सही कैसे करेंगे, आ जाओ। सबसे पहले ये देखो कहाँ से किधर आ रहा है, ठीक है, टॉप टू बॉटम चीज़ें आ रही है। यहाँ पे ये पूरा एसवीजी बड़ा बड़ा दिख रहा है, नीचे देखो यहाँ पे लिंक है ब्लू कलर में, और उसके भी नीचे एक्चुअली ये जो है कलर की वजह से आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, मैं थोड़ा सा कलर चेंज करता हूँ, सब कुछ विजिबल हो जाएगा। अब देखो, ठीक है, यहाँ देखो आइकन तो आ रहा है बट नीचे आ रहा है, ये हमारे पास आ रहा है बट नीचे आ रहा है। हम चाहते हैं कि ये लेफ्ट टू राइट आए और ये जो है छोटा हो जाए। कुछ नहीं करना, बस इस नैव को आपको सही से करना होगा। टॉप नैव में हमने बनाया ना ये सारी चीज़ें, यहाँ पे देखो टॉप नैव के अंदर हमने क्या लगाया, एक एसवीजी लगाया, दूसरा हमने क्या लगाया सेंटर लिंक, तीसरा आइकन लगाया, ठीक है। तो हमारे पास तीन मेन जो है डिव है, मतलब तीन जो है मेन चाइल्ड है इसके। तो यहाँ पे आ जाओ, इसको बनाओ डिस्प्ले फ्लेक्स। जैसे ही आप डिस्प्ले फ्लेक्स बनाओगे चीज़ें अगल बगल हो जाएंगी। देखो आधा से ज़्यादा काम आपका सॉर्ट आउट, एक बार में जो है आपका सॉर्ट आउट हो गया, ठीक है। अब इसको क्या करना है, टॉप टू बॉटम भी सेंटर में करना है, हो जाएगा। खाली आप बोलो तो सही, बोलते ही नहीं हो। लो सेंटर में करना तो हो गया, बट अभी देखो पूरा इधर उधर जा रहा है, ठीक है। इसको भी हम लोग सही कर देंगे। कैसे, जस्टिफाई कंटेंट।
सेंटर कर दो, ठीक है। जैसे ही आप जस्टिफाई कंटेंट सेंटर करोगे, अभी देखो ये पूरे डिव में जो है इधर उधर हो रहा है, ठीक है। अब आपका काम क्या है, सीधा सा काम ये है कि सब कुछ को छोटा करना पड़ेगा। आ जाओ यहाँ पे डॉट टॉप नैप में जो है हमारे पास एस वी जी है। सबसे पहले उसका विड्थ हम कम करेंगे, तो विड्थ हम कम करके कितना कर सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट, परसेंटेज में मत दो, ठीक है, वी डब्ल्यू में दो। तो एक काम करते हैं थ्री वी डब्ल्यू दे देते हैं, ठीक है। काफ़ी छोटा हो गया, देखो इतना भी छोटा हमें नहीं चाहिए था। Five V W, five is something good, but और मैं चाहता हूँ सेवन, ठीक है, सेवन रखेंगे, ठीक है, सेवन हमने रखा। और अब जो है इनको भी सही करेंगे, बट बीच में देखो कुछ स्पेस नहीं है, तो एक काम करो यहाँ पे जस्टिफाई कंटेंट सेंटर रखा ना, इसको कर दो स्पेस बिटवीन। तो जैसे ही आप स्पेस बिटवीन करोगे देखो ये इस साइड आ गया, लिंक इस साइड आ गया, और ये जितने भी आइकन थे वो राइट साइड में आ गए। आधी से ज़्यादा चीज़ें हमारी सही हो चुकी है, बस हमें जो है लेफ्ट में थोड़ा पैडिंग चाहिए और राइट में थोड़ा पैडिंग चाहिए, और बाकी ये सब का साइज़ थोड़ा सा बढ़ाना होगा, तो हो जाएगा, टेंशन नहीं है, ठीक है। इसी में पैडिंग ऐड कर दो, ठीक है। पैडिंग कितना ऐड करना हमें, zero V W top to bottom पहली वैल्यू देते हैं और दूसरी वैल्यू जो देते हैं वो लेफ्ट टू राइट देते हैं। तो लेफ्ट टू राइट हम फाइव वी डब्ल्यू ऐड कर रहे हैं, तो ये देखो अंदर की तरफ शिफ्ट हो गया। इसमें काफ़ी कम है तो आप कम भी कर सकते हो, थ्री करना है थ्री कर लो, चलो थ्री कर लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा हो गया। अब इसको करते हैं सही। सबसे पहले जितने भी लिंक है, तो लिंक के लिए हम क्या करेंगे यहाँ, तो डॉट टॉप नैव के अंदर हमारा जो एक हमने सेंटर लिंक बनाया था, सेंटर लिंक्स बनाया था या लिंक बनाया, लिंक बनाया, ठीक है। उसको हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। चीज़ें अगल बगल है बट फिर भी हम डिस्प्ले फ्लेक्स इसलिए बना रहे हैं ताकि उसके अंदर हम गैप प्रॉपर्टी ऐड कर सकें, ठीक है। गैप प्रॉपर्टी कहने का मतलब ये है कि इसके अंदर हम देखो अभी जैसे टू वी डब्ल्यू हमने गैप डाला था, ये देखो two V W gap add हो गया। अगर आप इसको डिस्प्ले फ्लेक्स नहीं बनाओगे तो वो गैप प्रॉपर्टी काम नहीं करेगा, ठीक है। तो हमें गैप चाहिए तो गैप के लिए हम डाल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इसके आगे क्या करना है हमें, सबसे पहले एक और काम करना है कि इसको कॉपी कर लो यहाँ पे, आ जाओ नीचे पेस्ट करो और यहाँ पे ए टैग को टारगेट करो और उसमें क्या करना है हमें टेक्स्ट डेकोरेशन कर दो नन, ठीक है, नून रोटी। टेक्स्ट डेकोरेशन जैसे ही नन करोगे उसके नीचे का जो बॉर्डर था वो गायब हो गया, ठीक है। Tata bye bye see you again वाला काम हो गया। तो ये चीज़ें तो हो गई, ठीक है। अब हमें जो है क्या करना है, इसका कलर भी चेंज करना है। तो कलर जो है वो हम कौन सा करें, हैश टैग थ्री थ्री थ्री, ठीक है। बट काफ़ी जो है वो डल दिख रहा है तो मैं हैश टैग वन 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 करूँगा, थोड़ा ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। अभी भी नहीं हुआ, कोई दिक्कत नहीं, जीरो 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 कर दो, अब दिख रहा है प्रॉपर ब्लैक, बट फॉन्ट जो है वो चेंज करना होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हमारे पास प्री इंस्टॉल्ड फॉन्ट है, अभी हम वही यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम उसको भी सिखाएंगे कैसे जो है उसको करते हैं, ठीक है। तो अभी हम चलो एक काम करते हैं, सिखा ही देता हूँ। तो अभी हम चलते हैं और अपने फाइल में सेटिंग में चले आओ, या फिर एक काम करो डायरेक्ट यहाँ पे फॉन्ट सर्च कर लो, ठीक है, फॉन्ट्स। तो जैसे आप फॉन्ट सर्च करोगे यहाँ पे देखो एक फॉन्ट का जो है आपको फोल्डर नजर आएगा जिसमें ए लिखा होगा, ए फॉर अमरजीत, ठीक है। मेरा फोल्डर आपको हर एक पीसी में मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली क्लिक करो और बहुत जितने भी आपके फॉन्ट जो होंगे इंस्टॉल्ड होंगे वो सारे यहाँ पे दिखने लगेंगे। तो हमारे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड फॉन्ट है प्रोडक्ट सेंस, तो हम उसको निकालेंगे। किधर गया हमारा प्रोडक्ट सेंस, ये रहा, ठीक है। इसको हम करते हैं यहाँ से कॉपी और वापस से आ जाओ अपने फोल्डर में जहाँ पे भी फोल्डर आपने क्रिएट किया है, ठीक है। एक और फोल्डर इसमें बना लो, एसेट्स के नाम से A double S E T S, ठीक है। और इसके अंदर एक फॉन्ट के नाम से और फोल्डर हम क्रिएट करेंगे, फॉन्ट्स, ठीक है। और इसके अंदर हम इसको पेस्ट करते हैं, जितने भी हमारे पास हैं प्रोडक्ट सेंस के, उसको हमने पेस्ट किया। क्लियर है इस तरीके से, ठीक है। अब इस फोल्डर को चाहो तो आप कट कर सकते हो, काम खत्म हो गया। आ जाओ कोड में, ठीक है। जहाँ पे भी आपने स्टार लिखा ना, जस्ट इसके ऊपर में at the rate font face लिखो, ठीक है, फॉन्ट फेस, बस इतना लिख के एंटर या टैब प्रेस करोगे तो कुछ इस तरीके से आपके पास एक फॉन्ट फैमिली आएगा। यहाँ पे ब्लैंक आएगा स्पेस, एस आर सी आएगा, यू आर एल आपको ब्लैंक आएगा, ठीक है। तो यू आर एल में सबसे पहले एसेट्स के अंदर यू आर एल हमने कैसे ओपन किया, यहाँ पे स्लैश आप डालोगे तो आपके पास जितने भी फाइल है वो दिखाने लगेंगे। तो एसेट्स के अंदर फॉन्ट्स के अंदर सबसे पहले हम कौन सा रेगुलर सेलेक्ट कर ले रहे हैं, तो प्रोडक्ट सेंस का हमने रेगुलर सेलेक्ट किया। तो यहाँ पे आप क्या लिखो, यहाँ पे कुछ भी नाम लिख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। प्रोडक्ट रेगुलर में लिखता हूँ कुछ इस तरीके से, ठीक है। सेम इसको करेंगे कॉपी, यहाँ पे कर दो पेस्ट, ठीक है। अब यहाँ पे जो सेलेक्ट किया था इसको हटा दो, ठीक है। फॉन्ट्स के अंदर हम क्या कर रहे हैं, एक बोल्ड हम कर रहे हैं, ठीक है। हमें इटैलिक फॉन्ट नहीं चाहिए तो हम इटैलिक नहीं करेंगे। रेगुलर के बाद यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, बोल्ड, ठीक है। तो हमने दो फॉन्ट किया, बाकी को आप डिलीट कर सकते हो, जैसे ये बोल्ड इटैलिक और इटैलिक सेलेक्ट कर लो और डिलीट कर दो, ठीक है, हो गया। अब चेक करो क्या काम कर रहा है या नहीं, तो मैं यहीं पे चेक करता हूँ, यूनिवर्सल सेलेक्टर में डाल देता हूँ कि जितने भी हम फॉन्ट बनाएंगे, मतलब फॉन्ट क्रिएट करेंगे, उसमें क्या होना चाहिए, प्रोडक्ट सेंस होना चाहिए, ठीक है। तो एफ एफ मतलब कि फॉन्ट फैमिली और जो भी आपने प्रोडक्ट रेगुलर लिखा था तो प्रोडक्ट रेगुलर। अब चेक करो क्या आउटपुट शो कर रहा है, नहीं कर रहा, बिल्कुल कर रहा है, ठीक है। यहाँ देखो प्रॉपर जो आपको चाहिए था वहाँ पे दिख रहा है, बट ये देखो इसमें बोल्ड है, कहाँ गया, इसमें बोल्ड है, हमारे में जो है नॉर्मल है। आ जाओ यहाँ पे, ये रहा ए टैग, ठीक है। इसको क्या करो, यहाँ पे एफ एफ फॉन्ट फैमिली और प्रोडक्ट बोल्ड, ठीक है। अब देखो ये बोल्ड हो गया, और आप चाहो तो फॉन्ट साइज़ वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हो, font size one V W, ठीक है। अब देखो वो बोल्डनेस नज़र आ रही है, बट थोड़ा ज़्यादा हो गया, तो ज़ीरो पॉइंट एट और नाइन कर सकते हो, एट काफ़ी छोटा होगा, नाइन ही रखो, ठीक है। तो इस तरीके से जो है देखो एग्जैक्ट जो हमें चाहिए था वो चीज़ क्रिएट हो गया। अब ये वाला आइकन भी हम सही करेंगे, तो इस आइकन को सही करने के लिए आप क्या करोगे, इसको कॉपी कर लो, यहाँ पे आ जाओ नीचे पेस्ट, एक्चुअली ये अलग है ना, हाँ राइट आइकन जो है वो अलग है, तो यहाँ पे dot R G S T icon के अंदर जो हमारा आई टैग है सब जो है वो आई टैग में होगा, ठीक है। यहाँ पर राइट आइकन जो है सब जो है आई टैग है, तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, आई टैग को टारगेट कर रहे हैं, और कितना हम कर रहे हैं फॉन्ट साइज, जितने भी आप रिमिक्स आइकन से आइकन उठाओगे वो सारे के अगर आपको विड्थ और ये सब कुछ मतलब इसको थोड़ा भी बड़ा करना तो उसके लिए आप क्या यूज़ करोगे, फॉन्ट साइज़। फॉन्ट साइज़ अगर हम यहाँ पे वन वी डब्ल्यू कर दें, कुछ इस तरीके से दिख रहा है, टू वी डब्ल्यू कर दो, टू वी डब्ल्यू, ठीक है। ये देखो काफ़ी जूम हो गया, तो उतना भी नहीं करना था हमें, one point five V W, ठीक है, चल जाएगा। यहाँ पे भी काफ़ी जूम है, 1.3 कर लो ना मेरा ना आपका, 1.3। अब थोड़ा बहुत हमें जो स्पेस चाहिए इसके बीच में, तो स्पेस के लिए आपको जो है एक और इसको कॉपी करके यहाँ पेस्ट करो, इसको बनाओ डिस्प्ले फ्लेक्स। एक्चुअली ये पेरेंट को हम टारगेट कर रहे हैं, आई जो है इसके भी पेरेंट को, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या बना रहे हैं, सेम वही डिस्प्ले फ्लेक्स। आधा ज़्यादा काम आपको सिर्फ डिस्प्ले फ्लेक्स बनाने से काम हो जाता है, उसके बीच में गैप ऐड कर रहे हैं, कितना टू वी डब्ल्यू बहुत हो जाएगा मेरे हिसाब से, वन वी डब्ल्यू कर दो, ठीक है, वन वी डब्ल्यू इज़ गुड, बहुत सही लग रहा है। ये हमारा हो गया टॉप वाला पार्ट क्रिएट। और इसके जो कलर है उसको हम कर रहे हैं क्या, नैव का कलर जो था इसको आप चेंज करके कर दो वाइट, या फिर टॉप को ही दे दो कलर। इसे यहाँ से कॉपी करो, यहाँ पे कर दो पेस्ट, और hash tag F F F, pure जो है वो प्योर वाइट रखेंगे हम। तो अभी देखो ये प्योर वाइट दिख रहा है, अब यहाँ पे जो ब्लैक दिख रहा है कुछ इस तरीके से, ये प्रॉपर ब्लैक है। तो आ जाओ यहाँ से कॉपी कर लो, बॉटम नैव ये रहा, ठीक है, इसको कर दो हैश टैग वन वन वन, तो ये कुछ ब्लैक दिखने लगा इस तरीके से। अब इसके अंदर हमें कुछ लिखना है, तो ये हमारा लेफ्ट में एक देखो आइकन है, और उसके बाद जो है यहाँ पे क्या हमारे पास एक बोल सकते हैं ये पूरा का पूरा एस वी जी है या फिर नहीं, एक आइकन है और एक ए, कुछ भी ए टैग ले सकते हो, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे, ये टॉप नैव का काम खत्म, बॉटम नैव के अंदर आ जाओ, और बॉटम नैव के अंदर क्या है, ए टैग बनाया है, और ए टैग के अंदर यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए हैश टैग ही लिखो, एक आइकन है, ठीक है, होम का एक आइकन है, आ जाओ यहाँ पे होम सर्च करो, ठीक है, कोई सा भी उठा लो यहाँ पे, चलो इसी को कॉपी करो, यहाँ पे कर दो पेस्ट, नीचे आ जाओ, एक पी टैग ले लो, इसमें लिखा हुआ है पार्टनर्स स्टोर, पार्टनर्स स्टोर्स, ठीक है, तो ये चीज़ें हो गई। अब आ जाओ एक सेंटर में बनानी है तो हमें सेंटर बॉटम नैव, ठीक है, सेंटर बी टी एम नैव के नाम से हम एक क्रिएट कर रहे हैं, और इसके अंदर जो है हमें कुछ चीज़ें चाहिए, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो क्या एग्जीबिशन, तो ये सारे जो है वो ए टैग है। अगर आप इस पर हवर करोगे तो ये आपको दिखा रहा है, शो कर रहा है कि आप इस पर क्लिक करके चीज़ों को इधर उधर कर सकते हो, ठीक है। तो एग्जीबिशन मैं काम करता हूँ, इसको सेकेंड स्क्रीन पर रख के सारे ए टैग को लिख लेता हूँ। तो एग्जीबिशन कॉपी पेस्ट कर लो, तीन चार जितने भी चाहिए, और यहाँ पे चीज़ें चेंजेस कर दो। स्पेलिंग गलत है, सही है, पता नहीं कैसे सही हो गया, बट मेरी स्पेलिंग बहुत ज़्यादा मिस्टेक हो जाती है। स्पेसिफिकेशन, ठीक है। इसके बाद जो है एक हमारे पास है डिस्कवर, डिस्कवर्स, डिस्कवर ये, और उसके बाद हमारे पास है हाउ टू यूज़, ठीक है, हाउ टू यूज़, लास्ट है कंपेयर, ठीक है, कॉपी पेस्ट और यहाँ पे compare, C O M P A R E, okay. तो कंपेयर ये जो है हमारे पास टोटल हो गए एक दो तीन चार जितने भी थे। अब आप एक चीज़ देखो, इधर से जो है थोड़ा ब्लैक है और इधर से भी थोड़ा ब्लैक है, बीच में जो है वो पूरा पूरा वाइट है। इस चीज़ को हम लोग कैसे क्रिएट करेंगे वो अभी हम देखेंगे, बट इससे पहले हम इसको बना लेते हैं जो भी है हमारे पास। तो हमने जो है बॉटम नैव को क्रिएट किया था, यहाँ पे डिस्प्ले फ्लेक्स बना दो और अलाइन आइटम सेंटर कर दो, जस्टिफाई कंटेंट भी सेंटर कर दो, ठीक है। जो जो पार्ट पहले आप टॉप नैव में किए एग्जैक्ट सेम है, तो सेम तरीके से इसको भी ले चलना है। अभी देखो ये यहाँ पे सेंटर में शो हो रहा था, एक काम करो बी टी एम नैव के अंदर जितने भी ए टैग है उसको आप डायरेक्ट टारगेट करके टेक्स्ट डेकोरेशन पहले तो नन कर दो, ठीक है, कर दिया नन। कलर जो है वो वाइट कर दो, colour hash tag F F F, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो सब कुछ विजिबल हो रहा है। अब हमें क्या करना है, इसके बीच में स्पेस भी चाहिए, ठीक है, तो एक काम करो इसमें ही लगा दो, ये जस्टिफाई कंटेंट को स्पेस बिटवीन कर दो, ओके। ये आ गया इधर और ये चला गया राइट में। एक बटन भी हमें चाहिए, यहाँ पे आ जाओ, एक बटन क्रिएट कर लो, ठीक है। बटन हम क्रिएट कर रहे हैं, बटन में क्या है हमारे पास, बाय, तो बाय करना है तो बाय लिखो, ठीक है। वो वाला बाय नहीं, बी यू वाई वाला बाय। अब देखो राइट कॉर्नर में हमारा बाय का भी सेक्शन हो रहा है, अब यहाँ पे ये भी हो रहा है, सेम वही प्रोसेस है। अब ये भी हमें जो है लेफ्ट राइट करना है, तो इसको भी हमें क्या बनाना पड़ेगा, डिस्प्ले फ्लेक्स। तो किसको बनाना पड़ेगा, ये ए टैग को, ठीक है। तो ए टैग में कुछ हम आईडी नहीं दिए तो यहाँ पे आईडी दे दो, तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, पार्टनर ही नाम दे दो, पार्टनर। आ जाओ नीचे hash tag P A R T N E R, उसके बाद इसको हम टारगेट करके क्या कह रहे हैं यहाँ पे, और इसको डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है, डिस्प्ले फ्लेक्स, तो चीज़ें अगल बगल आ गई इस तरीके से, ठीक है। अब इसके बाद इसके अंदर का चाहो तो यहीं से फॉन्ट साइज़ बढ़ा सकते हो, वन वी डब्ल्यू कर दो तो कुछ इस तरीके से बढ़ गया। गैप ऐड करना चाहते हो गैप भी ऐड कर लो, लो कितना zero point five V W, बहुत माइनर सा कुछ इतना, ठीक है। और चाहते हैं हम लेफ्ट में, जैसे यहाँ पे पैडिंग दिख रहा था, कहाँ गया ये, उसी तरीके से यहाँ पे भी पैडिंग दिखे, तो पैडिंग के लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे पैडिंग के लिए आप चाहो तो इस बॉटम नैव को जो है पैडिंग ऐड कर दो यहाँ पे, ठीक है। पैडिंग ज़ीरो वी डब्ल्यू और five V W, five V W काफ़ी हो जाएगा, मुझे लगा ही था, थ्री वी डब्ल्यू कर दो, ठीक है। इस तरीके से three V W is good. अब सेंटर वाले पार्ट को भी सेम प्रोसेस वही है, सेंटर बॉटम नैव हमने नाम दिया, तो क्या हमने आईडी बनाई है, नहीं क्लास बनाई है, तो dot dot B T M centre nav ऐसा कुछ है नाम, सेंटर बी टी एम नैव है, सॉरी उल्टा हमने लिख दिया, कोई बात नहीं, ऐसे बड़े बड़े कोड में छोटी छोटी प्रॉब्लम होती रहती है। तो डिस्प्ले फ्लेक्स लगाओ इसमें भी और गैप प्रॉपर्टी ऐड कर दो, गैप कितना वन वी डब्ल्यू, या और डालना है तो और डाल दो, काम करो टू वी डब्ल्यू, टू वी डब्ल्यू चल जाएगा क्या, थोड़ा और चाहिए, टू पॉइंट फाइव, ठीक है, टू पॉइंट फाइव इज़ गुड। अब हमें जो है इसको करना है सेंटर वाले चीज़ों को सही, मतलब थोड़ा बड़ा करना है, तो फॉन्ट साइज़ आप यहाँ से बढ़ा लो, फॉन्ट साइज़ वन वी डब्ल्यू, ठीक है, वन वी डब्ल्यू इज़ गुड। और मैं चाहता हूँ क्या कि अब जो है ये वाला आई थिंक काफ़ी बड़ा लग रहा है, नहीं सिर्फ कलर चेंज है, बड़ा नहीं लग रहा, कलर चेंज है। तो अब मुझे जो टारगेट करना है सिर्फ और सिर्फ इसको करना है, डिस्कवर वाले जो पार्ट है उसको सिर्फ टारगेट करना है। तो वो कैसे कर सकते हैं हम, यहाँ देखो ध्यान से, ठीक है, कैसे करते हैं। तो सेंटर वाले पार्ट में जो है सेंटर सेंटर बॉटम नैव के अंदर जो ए टैग है, हमें ए टैग में कौन सा टारगेट करना है, ये तीसरा वाला करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, A tag N H child, ठीक है, यहाँ पे एन एच चाइल्ड थ्री, इससे कौन सा टारगेट हुआ, थर्ड वाला। अब इसका हमको कलर चेंज करना है, ठीक है, कलर चेंज करते हैं, येलो करना है, येलो कर दो, ठीक है। एक्चुअली ये ऑरेंज है तो ऑरेंज में जाएंगे, समथिंग इसी टाइप का कुछ है, यस, थोड़ा बहुत और येलो ही है, देख लेना, थोड़ा बहुत अप डाउन होता है। और उसके बाद मैं एक काम करूँगा, यहाँ पे जो है सेंटर बॉटम के अंदर ये जितने भी एट आएगा उसका जो हम क्या करेंगे, फॉन्ट वेट इंक्रीज़ करके सिक्स हंड्रेड, ठीक है, ताकि थोड़ा ये बोल्ड हो जाए। तो अभी बोल्डनेस दिख रहा, पहले नहीं दिख रहा था, ठीक है। अब आप चाहो तो जैसे इसने आपको थर्ड को आपने टारगेट किया, मतलब एन एच चाइल्ड थ्री, अब इसी हिसाब से आप चाहो तो फॉन्ट साइज़ भी इसका इंक्रीज़ कर सकते हो। फॉन्ट साइज़ हमने ऊपर कितना रखा है, वन रखा है, तो आप इसका क्या कर सकते हो, one point two V W कर दो, ठीक है। ये थोड़ा सा जो है वो बड़ा दिखेगा, बट ये अलाइनमेंट देखो ऊपर नीचे हो गया, ये ऊपर दिख रहा है, ये नीचे दिख रहा है। इसके लिए जो आपने बनाया है इसको अलाइन आइटम भी कर दो सेंटर, ठीक है, और इसके साथ साथ जस्टिफाई कंटेंट भी लगा ही दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अभी जो ये चीज़ें सब कुछ सही दिख रही हैं, क्लियर है। अब एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे, बट मैं सोच रहा हूँ इसमें जितने भी हैं वो लेटर स्पेसिंग ऐड कर दो ज़ीरो पॉइंट वन वी डब्ल्यू का, ठीक है, फिर भी काफ़ी ज़्यादा हो गया तो zero point zero five V W का, ठीक है। बहुत माइनर सा मतलब कि लेटर स्पेसिंग ऐड कर रहा हूँ, एक एक लेटर के बीच में स्पेस होगा। अब हम इसको बना लेते हैं बाय को, जो हमारे पास ये बाय का बटन है इसको हम क्रिएट करते हैं, ठीक है। आ जाओ यहाँ पे और इसको कॉपी करो यहाँ से, और एक्चुअली डायरेक्ट हम बनाएंगे। बॉटम नैव है ना, तो डॉट बी टी एम नैव के अंदर जो एक बटन है हमारा उसको हम टारगेट कर रहे हैं, और उसमें जो हम पैडिंग डालेंगे, विड्थ नहीं देंगे बटन को, क्योंकि अगर आप विड्थ दोगे तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, उसके अंदर कंटेंट बढ़ेगा। जैसे अभी बाय है, आप चाहते हो शॉप ना हो या फिर कुछ और डालना है तो फिर से आपको विड्थ चेंज करना पड़ेगा। मैं अभी दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे पैडिंग ऐड किया हमने वन वी डब्ल्यू, ये हो गया टॉप बॉटम, और लेफ्ट टू राइट हमने टू वी डब्ल्यू, ठीक है। अभी देखो बटन जो है कुछ इस तरीके से जैसा चाहिए था वैसा क्रिएट हो गया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे विड्थ देता हूँ, या फिर चलो जो दिया था पहले वही देके देखते हैं। अब यहाँ पे क्या लिखा, बाय लिखा, आप चाहते हो यहाँ बाय नहीं, यहाँ लिख देते हैं कंपेयर।
नाउ, ऐसा कुछ हमने लिखा। ये देखो ऑटोमेटिक क्या हुआ, इसका विड्थ इंक्रीज हो गया, ठीक है, और साथ ही साथ ये सेंटर में दिख रहा है। लेकिन अगर आप इसको देते हो विड्थ, ठीक है, लेट सपोज हमने विड्थ दिया कितना, ट्वेंटी, ट्वेंटी नहीं फाइव वी डब्ल्यू का हम विड्थ दे देते हैं, ठीक है, तो ये विड्थ वाइज इतना हो गया। और हाइट वाइज अगर आप इसको देते हो आ, कितना दे दूँ, टू वी डब्ल्यू, तो ये कुछ इस तरीके से बटन हो गया। चलो इसको और बढ़ा देते हैं, सात कर देते हैं, ठीक है, ये इतना दिख रहा है, ठीक है। अब जैसे कंपेयर ना होता, अब इसको हमें क्या करना है, सिर्फ बाय लिखना है, तो देखो ऑटोमेटिक जो है इसका विड्थ कम नहीं हुआ। तो ये प्रॉब्लम जो है बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत कर सकता है। तो हम ऐसा कुछ क्रिएट करेंगे ताकि हमें जो इन फ्यूचर कुछ भी चीज़ें चेंजेस करनी हो तो हम ईजिली उसको कर सकें। तो पैडिंग हम ऐड कर रहे थे ना, तो पैडिंग वन वी डब्ल्यू और टॉप टू बॉटम मतलब लेफ्ट टू राइट जो है टू वी डब्ल्यू, कुछ इस तरीके से बाय का जो बटन दिख रहा है उस तरीके से आप बना सकते हो। और इसके अंदर का फॉन्ट साइज इंक्रीज करना है, वन वी डब्ल्यू कर लो, काफ़ी बड़ा दिख रहा है तो छोटा कर लो, ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है, तो वो छोटा हो जाएगा, ठीक है, चल जाएगा इतना। ये टू ज़्यादा लग रहा है तो वन पॉइंट एट रख लो, या और कम करना वन पॉइंट फाइव कर लो। ये एक्चुअली लेफ़्ट राइट कम हो रहा है तो मैं चाहता हूँ टॉप बॉटम कम हो, तो ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है, चल जाएगा इतना। अब इसका कलर जो है सेम यही वाला कलर रखना, तो मैं यहाँ से इसका कॉपी कर लेता हूँ कलर, और यहाँ पे जो है बैकग्राउंड कलर ऐड करूँगा, बैकग्राउंड कलर ये, ठीक है। तो अभी देखो बैकग्राउंड कलर आ गया, बट इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे बॉर्डर रेडियस, इसका कॉर्नर फोल्ड करना है तो मैं टेन पिक्सल भी करूँगा, काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, यस पाँच करते हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ इसका बॉर्डर आ रहा है तो बॉर्डर हटा देंगे, बॉर्डर कर देंगे नन, ठीक है, बॉर्डर हो गया नन। अब मैं चाहता हूँ कि जब भी हम इस पर हावर करें तो बटन नैप के अंदर जो बटन है उस पर जब हम हावर कर रहे हैं तो क्या होना चाहिए, बैकग्राउंड कलर जो है वो ट्रांसपेरेंट हो जाना चाहिए, ठीक है। और उसके साथ साथ बॉर्डर क्या होना चाहिए, वो वन पिक्सल सॉलिड और हैश टैग एफ एफ एफ, मतलब कि वाइट हो जाना चाहिए, क्लियर है। अब अगर मैं इस पर हवर कर रहा हूँ तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है, बट ये कलर जो है वो चेंज नहीं हो रहा है। इसमें कौन सा ब्लैक है, ब्लैक से हम चाहते हैं ये जो हवर कर रहे थे ये बाय जो दिख रहा था वो भी हमें विजिबल हो, तो एक काम करो यहाँ पे कलर जो है वाइट कर दो, कलर हैश टैग एफ एफ एफ। अब देखो, ठीक है, अब दिख रहा है, बट ये अचानक से हो रहा है। हम चाहते हैं कि स्मूथ सा एनिमेशन देखने के लिए मिले, तो उसके लिए हम क्या ऐड करेंगे यहाँ पे ट्रांजिशन ऑल क्यूबिक बजीर जीरो पॉइंट नाइनटीन और ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो हावर कर रहे हैं, बहुत प्यारा सा स्मूथ एक एनिमेशन हमें देखने के लिए मिल रहा है, क्लियर है। कुछ इस तरीके से आप चीज़ों को बना सकते हो। तो ये हमारा नैव पार्ट कंप्लीट हो गया। आप बढ़ते हैं इसके ऊपर, ठीक है। ये क्या है एक्चुअली, जब आप इसको, अभी तो आपको स्टिल दिख रहा है, बट आपने जब इसको रिलोड किया था तो क्या हुआ था, ये हमारा ख़त्म हुआ, देन ये पार्ट हमारा यहाँ पे शो हुआ था। तो ये एक्चुअल में जो है ये एक पूरा वीडियो है। क्या है ये एक पूरा वीडियो है। जैसे अगर अभी आप इसको देखोगे ओपन इन न्यू टैब, तो यहाँ देखो अगर चल जाए तो चल गया, ठीक है। ये देखो प्रॉपर एक वीडियो शो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद आके यहाँ पे इस तरीके से रुक जाएगा, मतलब लास्ट जहाँ पे भी आके एंड कर जाएगा वीडियो, ठीक है। तो हमें कुछ ऐसा ही क्रिएट करना है कि ये वाला पार्ट हमें बनाना है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, सेव वीडियो एज, और जहाँ पे भी आपको सेव करना है तो हमारे पास फोल्डर है, तो हम फोल्डर के अंदर ही उसको सेव करेंगे, एसेट्स के अंदर। और यहाँ पे मैं एक और फोल्डर बनाऊँगा, इमेज और इमेज, सिर्फ इमेज रखता हूँ, ठीक है। इमेज के अंदर इसको डाल देते, कोई दिक्कत नहीं, सेव कर लेते हैं। तो ये जो है हमारा डाउनलोड हो गया। अब आ जाओ कैसे हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो हमने ऑलरेडी यहाँ पे बना के रखा है और एक काम आपको ये करना पड़ेगा कि जो भी आपने यहाँ पे बनाया है नैव, इसको पोजीशन फिक्स कर दो, ठीक है। पोजीशन या फिर स्टिकी कर दो, ठीक है। तो जब आप पोजीशन स्टिकी करोगे तो क्या होगा, जब भी आप स्क्रॉल करोगे तो वो टॉप में ही रहेगा स्टिक, बट उसके लिए भी आपको फिर कुछ करना पड़ता है, मैं अभी बताता हूँ, ठीक है। नीचे आ जाओ, या फिर अभी के लिए इसको फिक्स रखो, बाद में इसको चेंज करेंगे। जैसे आप फिक्स करोगे ये वाले पार्ट का अभी आपको कस्टमाइज़ करना, तो यहाँ पे याद करो कौन सा पार्ट आपने क्रिएट किया। नैब बनाया, पार्ट वन बनाया, पार्ट वन को कुछ दिया यहाँ पे, सर्च करो पार्ट वन, अभी हमने पार्ट वन नहीं बनाया, ठीक है। आ जाओ नीचे, क्रिएट करो यहाँ पे। तो अब थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में सब कुछ लेके चलेंगे। तो यहाँ पे हम क्या लिख रहे हैं, पार्ट वन, ठीक है, ताकि हमें आइडिया हो कि पार्ट वन कहाँ से स्टार्ट हुआ, तो यहाँ से स्टार्ट हुआ, तो डॉट पार्ट वन यहाँ पे हम ले रहे हैं और विड्थ हम देते हैं हंड्रेड परसेंट और हाइट जो है वो हम कितना दे रहे हैं, हंड्रेड वी एच, ठीक है। मैं यहाँ पे चेक कर ले रहा हूँ क्या ये हंड्रेड वी एच ही है ना, ठीक है, हंड्रेड वी एच ही है। तो अभी आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ विजिबल तो नहीं है, बट होगा। एक काम करो, यहाँ पे पार्ट टू भी क्रिएट कर लो, कॉपी करो, पेस्ट करो, एक पार्ट टू यहाँ पे क्रिएट कर लो, ताकि आपको स्क्रॉलिंग में वो सारी चीज़ें विजिबल हो। इस वजह से हम यहाँ पे दे रहे हैं। यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देने की ज़रूरत है नहीं, यहाँ पे देना है, ठीक है। बैकग्राउंड कलर हैशटैग ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो जब स्क्रॉल करोगे ये देखो दिख रहा है, और ये देखो पोजीशन ऊपर जो है फिक्स्ड है, ठीक है। तो हमें जो करना है इसके अंदर चेंजेस करना है, तो हम इसके अंदर कर ले रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पार्ट वन के अंदर हमें क्या चाहिए था, वीडियो चाहिए था, वीडियो आ जाओ स्लैश एसेट्स के अंदर, इमेज के अंदर जो ये वीडियो है वो, ठीक है। वीडियो तो यहाँ पे आ गई बट चल नहीं रही है वीडियो, ठीक है। वीडियो को चलाना पड़ेगा, उसके हाथ पैर लगाने पड़ेंगे तब वो चलेगा। तो सबसे पहले तो एक काम करो, इसको बना दो डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। डिस्प्ले फ्लेक्स अलाइन आइटम कर दो सेंटर, और उसके साथ साथ जस्टिफाई कंटेंट भी कर दो सेंटर, ठीक है। सेंटर में आ गया, चल नहीं रहा है वीडियो, चलाओ, हाथ पैर इसके लगाओ, कैसे लगेगा, ऑटो प्ले, ठीक है, ऑटोमेटिक प्ले हो जाएगा। उसके साथ साथ आप क्या इसको करोगे, म्यूटेड, ठीक है, म्यूटेड। तो अब देखो रिफ्रेश किया, आया, ये देखो शानदार भाई साहब, शानदार, ठीक है। हमें जितना चाहिए था उतना एक नंबर दिख रहा है आपका वीडियो, ठीक है। खत्म हो गया वीडियो, रुक जाएगा, ठीक है। देखो वीडियो रुक गया, अब आप स्क्रॉल कर सकते हो नीचे, तो जैसा आपने सोचा था सेम उसी तरीके से आपको दिख रहा है, बट ये एक्स्ट्रा जो जा रहा है इसको कैसे हम बंद करेंगे, ठीक है। तो अगर आप इसमें देखो तो इसमें तो एक्स्ट्रा नहीं दिख रहा, मतलब जा तो रहा बट दिख नहीं रहा। तो आप एक काम कर सकते हो कि इसको आप कर सकते हो ऑफ।
ठीक है। ये एक्स्ट्रा जो जा रहा है इसको भी हम करेंगे बंद, तो पार्ट वन को कर दो ओवरफ्लो हिडन, ठीक है, ओवरफ्लो हिडन। अब देखो नहीं जाएगा नीचे, ठीक है। तो अभी आपका जो एग्जैक्ट चाहिए था हमने किया रीलोड, और इस तरीके से आपका जो इमेज जो भी वीडियो है वो चीज़ें आपको यहाँ पे विजिबल हो रही है, ठीक है। वीडियो ख़त्म, वीडियो रुक जाएगा, ठीक है। अब आप करोगे इसको स्क्रॉल, तो स्क्रॉल करने के बाद जो ये पैराग्राफ लिखा हुआ इसको आपको लिखना पड़ेगा। तो पार्ट टू के अंदर चलो हम लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पार्ट टू के अंदर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे पी टैग हम लिखते हैं और पी टैग में ये चीज़ें हमें लिखनी है, तो हम इसको डायरेक्ट कॉपी करेंगे और यहाँ पे करते हैं पेस्ट, ठीक है। ये हमने कर दिया पेस्ट। उसके साथ साथ यहाँ पे एक बटन है और एक और यहाँ पे समझो कि बटन टाइप का ही कुछ है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉल टू एक्शन बटन बोलते हैं, ठीक है। तो मैं डॉट सी टी ए डाल देता हूँ, सी टी ए। उसके अंदर क्या कर रहे हैं, एक बटन है और बटन में कुछ लिखा हुआ है बाय नाउ, बाय नाउ, और यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। हम डॉलर में लिख देते हैं, अगर हमारे पास डॉलर का साइन है, ठीक है, है तो हम देंगे इसको फ्री में, ठीक है। तो एक्चुअली आपको जितना देना दो, हम तो इसको फ्री में दे रहे हैं। बाकी यहाँ पे और भी है चीज़ें, तो यहाँ पे ऐड करो, क्या दे सकते हैं इसको, एक हमारे पास आइकन है और एक ये है, तो ठीक है। एक काम करो, डॉट बी टी एन के नाम से बनाओ, क्लास बना रहे हैं। अंतर क्या है, ये एक बटन टैग है और ये क्या है, ये एक हम क्लास बना रहे हैं, तो बी टी एन के नाम से हमने क्लास बनाया, ठीक है। एक काम करो, B T N C T A लिख दो, ठीक है। तो अब कॉल टू एक्शन और बी टी एन दोनों अलग अलग चीज़ें। अब ये एक हमें जो है ये एक प्ले लिस्ट टाइप का दिख रहा है, तो सर्च कर लो क्या यहाँ पे है नहीं है प्ले, क्या हमें मिलेगा, तो इसमें नहीं मिल रहा है, ठीक है, मतलब खोजना पड़ेगा किसी और। ओके, तो एक और चीज़ हम सर्च कर लेते हैं, फोल्डर, अगर फोल्डर से मिल जाए तो अच्छी बात है। कुछ इस तरीके का मिल रहा है बट इसमें प्ले वाला साइन नहीं है जैसा यहाँ पे हमें चाहिए। क्या मिल रहा है, ये रहा, ठीक है। चलो कुछ इस तरीके का हम उठा लेते हैं, इसी को कर ले कॉपी, जी हाँ कर लेंगे, इसको कर लेते हैं कॉपी, ठीक है। यहाँ से करो कॉपी, आ जाओ यहाँ पे पेस्ट करो, ठीक है। इसके नीचे हम करेंगे क्या, थोड़ा सा हम चेक करेंगे सबसे पहले कि क्या हमारा रिकॉर्डिंग चल रहा है नहीं चल रहा है, बिल्कुल चल रहा है, ठीक है। अब हमें जो चाहिए एक और यहाँ पे क्या, एक पी टैग बोल सकते हैं, तो हमारे पास जो है वो पी टैग चाहिए जिसमें लिखा हुआ है वॉच I to movie, ठीक है। तो पी लिखेंगे और उसमें लिखेंगे वॉच Gravity Coding भैया, ठीक है, ऐसा कुछ हम लिखेंगे। अब अपने हिसाब से कुछ भी लिख लेना जो रहा है, हम तो यही लिख रहे हैं, बाकी आप देख लो, ठीक है। पार्ट टू के अंदर हम चीज़ों को सबसे पहले सेट करेंगे। अभी आ रहा है कंटेंट बट हमें दिख नहीं रहा है, एक्चुअल में सारा कंटेंट हमारे यहाँ पे है जो कि शो नहीं हो रहा है, तो अभी हमको शो करना है। सबसे पहले पार्ट टू को बना दो क्या, डिस्प्ले फ्लेक्स, और डिस्प्ले फ्लेक्स बना तो दिए बट उसके नीचे और एक चीज़ बना पहले, पार्ट टू को हम क्या करेंगे, यहाँ पे पी टैग को टारगेट करके इसका कलर जो है हम सबसे पहले चेंज कर रहे हैं, ठीक है, हैश टैग एफ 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 ताकि विजिबल हो। अब दिख रहा, बिल्कुल दिख रहा है। यहाँ पे देखो बाय नाउ वाला पार्ट इधर चला है, क्यों आ गया? क्योंकि हमने यहाँ पे जो है डिस्प्ले फ्लेक्स बनाया, ठीक है। तो हमें लेफ्ट टू राइट नहीं चाहिए था, हमें क्या चाहिए था, कॉलम वाइज, मतलब टॉप टू बॉटम। तो बस एक चीज़ है, फ्लेक्स डायरेक्शन आप ऐड कर दो, फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, ठीक है। तो अब देखो चीज़ें टॉप टू बॉटम आ रही है, क्लियर है। अब हमें चाहिए कि ये सब कुछ पार्ट यहाँ पे सेंटर में चाहिए, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अलाइन आइटम सेंटर और जस्टिफाई कंटेंट क्या कर देंगे, सेंटर, ठीक है। तो अभी जो है ये चीज़ें यहाँ पे आ रही है, बट ये लेफ्ट से सब कुछ स्टार्ट हो रहा है क्या? यस, ये लेफ्ट से स्टार्ट हो रहा है। तो आपको एक और काम करना पड़ेगा, ये अलाइन आइटम यहाँ पे बंद कर दो, तो ये लेफ्ट से आ रहा है बट ये सेंटर में है, ठीक है। ये जो पैराग्राफ दिख रहा है इतना लंबा पैराग्राफ को आपको करना पड़ेगा छोटा। कैसे करेंगे छोटा, अभी आपको दिखेगा, ठीक है। पैराग्राफ को कुछ विड्थ दे दो, विड्थ हम दे देते हैं कितना, ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट आप दोगे तो देखो ये पूरा का पूरा जो इस तरीके से एक साइड में आ गया, ठीक है। तो हम ट्वेंटी तो नहीं देंगे, बहुत कम हो जाएगा, फिफ्टी कर दो, फिफ्टी भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा, थर्टी कर दो, ठीक है। थर्टी चल जाएगा, थोड़ा सा और मैं देख रहा हूँ फोर्टी तक, ठीक है। बाकी पहले इसको हम सेंटर में कर ही लेते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं इस पर, ठीक है। तो अब मैं चाहता हूँ इसको लेफ्ट से सेंटर में करने के लिए, तो ओ, किस तरीके से कर सकते हैं। अगर पार्ट टू को हम डायरेक्ट लेके चलेंगे तो दिक्कत करेगा, ठीक है। पार्ट टू के अंदर जो सारी चीज़ें हैं उसको अगर हम लेफ्ट करते हैं तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप इसको सेंटर करोगे अलाइन आइटम के हेल्प से, ठीक है, अलाइन आइटम जैसे ही आपने सेंटर किया तो ये पार्ट जो है ये भी सेंटर में आ गया, और हमें क्या चाहिए था, ये सारी कुछ लेफ्ट से स्टार्ट होना चाहिए था। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर एक और डिप बना के उसके अंदर चीज़ों को डालना पड़ेगा। ये तो पहला हो गया, ठीक है। दूसरा उपाय ये है कि आप ये अलाइन आइटम सेंटर ना डाल के यहाँ पे एक चीज़ और कर सकते हो, padding zero V W top bottom और लेफ्ट राइट हम कितना ट्वेंटी वी डब्ल्यू ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे आ रहा है, एक काम करो यहाँ पे फोर्टी फाइव कर दो, चार सौ पचास नहीं फोर्टी फाइव। तो अब ये देखो चीज़ें कुछ इस तरीके से आ रही है, क्योंकि इसके पास विड्थ जो है वो कम है, विड्थ हटा दो यहाँ से, ठीक है। इस तरीके से हो रहा है। अभी भी ये ज़्यादा दिख रहा है, क्यों? क्योंकि हमने जो है ये लेफ्ट राइट दोनों तरीके से दिया है, तो ये गलती आप ना करो, हम करें तो सही, आप करो तो गलत, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप चीज़ें सही दिखेंगी कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे आप विड्थ को चालू कर दो तो सब कुछ सही हो गया। फॉन्ट साइज़ बढ़ा लो, फॉन्ट साइज़ कर लो टू वी डब्ल्यू, ओ मागो टू लब हो गया, ठीक है, बहुत बड़ा हो गया। क्या ये चीज़ सही है? बिल्कुल सही है, ठीक है। इतना मुझे सफिशियंट लग रहा है, और चाहो तो और बढ़ा ही लो, कोई दिक्कत नहीं है। फिफ्टी कर लो इसको, और उसके साथ साथ लेफ्ट से इसको थोड़ा और कम करके फोर्टी, ठीक है, थर्टी फाइव, thirty five is good. अब इसके साथ साथ हमें क्या चाहिए कि ये थोड़ा और बोल्ड हो जाए, तो बोल्ड के लिए आपको पता है क्या लगाना है, पता है, है मुझे पता है कि आपको पता होगा, ठीक है। फॉन्ट वेट कर लो 500, तो ये थोड़ा बोल्ड नहीं हुआ, 600 कर लो, होगा बिल्कुल होगा, देखो हो गया, ठीक है। बट काफ़ी ज़्यादा बोल्ड नज़र आ रहा है मुझे और अच्छा नहीं लग रहा मुझे, तो मैं जैसा था वैसा ही रखूँगा, ठीक है। और अब जो इसके बीच में गैप ऐड करूँगा, ये जो दिख रहा है पूरा बटन सटा हुआ, तो इसको हम गैप ऐड करेंगे किसमें, इसमें गैप पेरेंट में हम कर रहे हैं, तो गैप कितना कर सकते हैं, टू वी एच, ठीक है, टू वी एच काफ़ी कम है बट ठीक है, चल जाएगा। और इसको भी लेफ्ट राइट करेंगे जो कि टॉप बॉटम आ रहा है अभी, तो आ जाओ इसको सी टी ए को, बटन सी टी ए को सबसे पहले सही करो, dot B T N C T A, यही है ना, या फिर C T A, only C T A अभी के लिए। तो सी टी ए को डॉट सी टी ए से टारगेट करेंगे और विड्थ इसका देंगे कितना, और विड्थ देने की ज़रूरत नहीं है, सीधा मारो इसको डिस्प्ले फ्लेक्स, तो ये चीज़ें अगल बगल आ गई देखो। बट ये बटन का साइज़ जो है वो थोड़ा चेंज हो गया, तो बटन का साइज़ चेंज हो गया तो आपको क्या करना पड़ेगा, अलाइन आइटम सेंटर करना पड़ेगा, तो ये जिससे सही हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद और भी चीज़ें हैं जिसको आपको थोड़ा बहुत सही करना पड़ेगा, वो कैसे कर रहे हैं अभी हम देख रहे हैं। सबसे पहले तो बटन को हम कलर देंगे, डॉट सी टी ए के अंदर जो हमारा बटन है, बटन को टारगेट करो और इसका विड्थ, विड्थ नहीं देंगे, पैडिंग देंगे, ठीक है। पैडिंग जीरो वी डब्ल्यू और वन वी डब्ल्यू कर दो, और इधर कर दो left right two V W. तो कुछ इस तरीके से दिख रहा बटन, बट काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिख रहा है क्या, मेरे हिसाब से ठीक है। कलर जो ऊपर हमने येलो कलर दिया था ना, वही कलर हम लेंगे, ये वाला कलर उठा लो यहाँ से, चुरा लो, चुरा लिया और यहाँ पे आ जाओ, पेस्ट कर दो बैकग्राउंड कलर और ये कलर पेस्ट, ठीक है। अभी ये चीज़ सही दिख रहा, बॉर्डर रेडियस दे दो, बॉर्डर रेडियस फिफ्टी पिक्सल, ठीक है, फिफ्टी पिक्सल, बहुत ज़्यादा फोल्ड हो गया, फाइव पिक्सल, ठीक है, ओके। काफ़ी स्मूथ सा कर्व है, मुझे अच्छा लग रहा है। बॉर्डर हटा दो यहाँ पे, बॉर्डर कर दो नन, ठीक है, तो बॉर्डर नन हो गया। अब वही सेम जो इफेक्ट यहाँ पे डाला हमने, सेम इफेक्ट यहाँ पे भी हम डालेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डॉट सी टी ए के अंदर जो बटन है उस पर हम जब हावर कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हावर, तो हावर लगा दो यहाँ पे, H O V E R, V E R, ठीक है, हावर किया हमने। और हावर पे क्या क्या चीज़ें चेंजेस करना, सबसे पहले तो बैकग्राउंड हमें हटा देना है, तो ट्रांसपेरेंट कर दो, ठीक है, कर दिया ट्रांसपेरेंट। कलर क्या है, कॉलम नहीं भैया, colour, colour hash tag F F F हो जाना चाहिए, और उसके साथ साथ बॉर्डर हमें आ जाना चाहिए यहाँ पे कितना, एक पिक्सल सॉलिड और हैश टैग एफ एफ एफ, ठीक है। हावर करके देखते हैं, बिल्कुल सही दिख रहा है, बट थोड़ा सा जो है चीज़ें स्मूथनेस नहीं दिख रही है। तो स्मूथनेस के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्रांजिशन ऐड कर देंगे। ट्रांजिशन ऑल क्यूबिक बजीर ज़ीरो पॉइंट नाइनटीन वाला सेलेक्ट करना और इसमें ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, सेकेंड एस लिखोगे तो सेकेंड। अब देखो थोड़ा बहुत स्मूथ हुआ, आप चाहो तो और कर सकते हो, और टाइम यहाँ पे बढ़ा दो, एक सेकंड कर दो तो वो और ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप चीज़ों को चेंज करके कर सकते हो। ओके, अब जो है हमें इसको सही करना और ऊपर मेरे हिसाब से एक आइकन आना चाहिए, आइकन आ रहा है या नहीं आ रहा है उसको हम देख लेते हैं। अभी आएगा, आएगा नहीं तो जाएगा कहाँ। इसको करते हैं कॉपी, यहाँ पे आ जाओ, डॉट के साथ इसको करो पेस्ट, इसको बनाओ डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। Align item center, justify content भी कर दो सेंटर। इसको हम इसलिए कर रहे हैं ताकि ये पार्ट सेंटर में आ जाए, ठीक है। अब यहाँ पे जो है एक्चुअली यहाँ पे अब है, दिखेगा अभी, वेट करो, थोड़ा सा वेट करो, ठीक है। तो बी टी ए के अंदर हमारे पास जो है सी टी ए है, B T N C T A के अंदर जो हमारे पास ए टैग है, सॉरी I tag है, तो आई को हम क्या टारगेट कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं यहाँ पे कलर चेंज कर रहे हैं, hash tag F F F. तो जैसे ही हमने कलर चेंज किया ये देखो यहाँ पे विजिबल होने लगा, बट फॉन्ट साइज़ काफ़ी छोटा है इसका, तो फॉन्ट साइज़ हम दे देते हैं, फॉन्ट साइज़ वन वी डब्ल्यू, फिर भी मुझे थोड़ा छोटा लग रहा है, वन पॉइंट टू करते हैं, ठीक है, ठीक है, इतना चल जाएगा। और इसका जो है साइज़ ये इसके हिसाब से आ जा रहा है, ठीक है। हम ऐसा नहीं चाहते, हम बोलेंगे भैया नहीं अपने हिसाब से ना चलो, तो नहीं हमर भी सुन लिया करो, तो हम अपने हिसाब से इसको सुनाएंगे। तो पी टैग हम देते हैं और फॉन्ट साइज़ जितना था हमने कर दिया छोटा, और भी करो ज़ीरो पॉइंट एट कर लो, ठीक है। बट ये सेम लाइन में नहीं आ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है भैया, हमें तो सेम लाइन में चाहिए। तो इसका वेट आप इंक्रीज़ कर दो, ठीक है। वेट दे दो कितना, और कितना दे सकते हैं, फाइव वी डब्ल्यू, ठीक है। अभी भी अलग लाइन में आ रहा है, टेन कर दो, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में गैप नहीं है, ठीक है, तो हम गैप देंगे। गैप कैसे देंगे, आ जाओ यहाँ पे, ये बनाया हमने डिस्प्ले फ्लेक्स, किसको बनाया, B T S C T A, इसमें भी थोड़ा बहुत गैप ऐड करो, तो वन वी डब्ल्यू का एक्चुअली इन दोनों के बीच में स्पेस आया, मैं चाहता हूँ ज़ीरो पॉइंट फाइव का गैप, ज़्यादा गैप नहीं चाहिए, इन दोनों के बीच आप गैप चाहिए तो आ जाओ यहाँ पे। इसका क्या नाम है, C T A. C T A में हमने डिस्प्ले फ्लेक्स ऑलरेडी बनाया है, जस्टिफाई कंटेंट भी कर ही दो सेंटर, ठीक है। तो ये यहाँ पे आ रहा है, अड़ा अड़ा भागो भागो यहाँ से, ठीक है। गैप ऐड करो, गैप कितना, वन वी डब्ल्यू चल जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे देख लो कितना है, सही है मेरे हिसाब से तो सही है, बाकी आप अपना देख लो, ठीक है। ये एक्चुअली अभी रीलोड हुआ, तो अभी जो है ये काफ़ी शानदार लग रहा है। ओके, तो आज के लिए जो है हम लोग सिर्फ इसको इतना ही रहने देंगे, और जो भी पार्ट आगे बचा हुआ है, जैसे ये एनिमेशन वाला पार्ट जो कि स्क्रॉल पे हो रहा है, तो ये चीज़ें हम लोग देखेंगे कब, नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। आप तब तक इतना बना के रखो और बनाने के बाद जो है हमें टैग करो अगर आप इसको पोस्ट करो तो, बट पूरा बना लेना उसके बाद करना है, ठीक है। हाँ, आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो कि भैया देखो मैंने इतना क्रिएट कर लिया है और इसमें कुछ कमियां हैं तो आप बता दो, उसको सुधार लूँगा, तो मैं बिल्कुल आपको उस चीज़ में हेल्प करूँगा। बाकी आप इतना बना लो, काफ़ी सही लग रहा है, हम लोगों ने एग्जैक्ट लगभग क्रिएट कर लिया है, ठीक है। ये देखो प्यारा सा एनिमेशन बहुत शानदार लग रहा है, मतलब ऑलरेडी वीडियो है, हमने नहीं क्रिएट किया है, हमने तो सिर्फ इसको यूज़ किया है। और उसके बाद स्क्रॉल पे, अब इसको स्क्रॉल पे भी आपको चीज़ें कुछ कुछ, ये देखो ब्लर से जो है ये मतलब हो रही थी, ये भी चीज़ें हम लोग देखेंगे। और एक चीज़ मैं भूल गया बताने, इसमें जो है कुछ चीज़ें छूट गई हैं, जैसे कि इधर जो है ब्लैक दिख रहा है, इधर भी ब्लैक दिख रहा है और इधर प्रॉपर कलर विजिबल है, तो उसको भी हम लोग इसमें देंगे, कैसे देंगे वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और उसके बाद ये जितने भी इमेजेस है इसको भी हम लोग सीखेंगे कैसे ये सारे इमेजेस हम लोग पहले यहाँ से हमें निकालना ही पड़ेगा वेबसाइट से। तो बहुत कुछ है यार इस वेबसाइट में सीखने के लिए, बहुत कुछ है। तो अगर आपका एनर्जी लेवल बरकरार है तो आप हमें इस वीडियो पे बता सकते हो कि भैया नहीं हमें तो ये पूरा वेबसाइट चाहिए ही चाहिए, आप कमेंट करो, कमेंट करते हो तो अच्छा लगता है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, tata bye bye, see you again. और प्लीज़ बता देना हमारा सेटअप कैसा लग रहा है, थोड़ा बहुत जो चीज़ें आप बताओगे कि हाँ भैया ये चीज़ सही नहीं लग रहा, ऐड ऑन करना है, ये सारी चीज़ें, तो बताओ यार, आपके बताने से ही हम चलेंगे, ठीक है। तो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखो।